Hey guys, welcome to my magic channel Hindi magic tricks. तो गाइज आज के इस magic video में मैं आपको एक काफी कमाल का magic सिखाने वाला हूं, जिस magic को करने के लिए आपको कुछ भी खरीदने की जरूरत नहीं है। और ये जो magic है मैं करने वाला हूं सिर्फ और सिर्फ दो माचिस की तीलियों के साथ। तो गाइज यकीन मानिए ये जो magic है काफी कमाल का होने वाला है और सिर्फ दो माचिस की तीलियों से आप इसे कहीं भी कभी भी दिखा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले magic को देख लेते हैं और इस वीडियो के एंड में मैं आपको magic सिखा भी दूंगा, इसलिए वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि मेरे पास यहाँ पे दो सिंपल सी मैच स्टिक्स हैं, यानी सिंपल सी दो तीलियां हैं जिन्हें मैंने अपने मैच बॉक्स से निकाला है। तो गाइज इन तीलियों के साथ यकीन मानिए किसी भी टाइप की कोई ट्रिक वगैरह मैंने नहीं करी है, ये नॉर्मल तीलियां हैं, ठीक है, आप ध्यान से देख लीजिए। तो गाइज इस magic को करने के लिए आपको सिर्फ दो तीलियों की जरूरत पड़ेगी। आपके पास अगर दो तीलियां हैं तो आप इस magic को कहीं भी दिखा सकते हैं। तो चलिए गाइज सबसे पहले इस magic को मैं आपको करके दिखा देता हूं और बाद में आपको इस magic को मैं सिखा भी दूंगा। तो इस magic को करने के लिए मैं इन तीलियों को कुछ इस तरीके से अपनी फिंगर्स में यहां पे पकड़ लेता हूं, ठीक है, देख सकते हो। तो गाइज अब अपनी नजरें बिल्कुल भी इन तीलियों से नहीं हटाना, ठीक है, क्योंकि ये जो magic है काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है और अगर आपने अपनी नजरें इन तीलियों से हटाई तो आपको magic बिल्कुल भी समझ में नहीं आने वाला है। तो चलिए गाइज मैं पहले आपको magic करता हूं। वन टू थ्री। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि तीली बिल्कुल दूसरी तीली के अंदर से पार होते हुए अंदर जा चुकी है और अब ये बाहर नहीं निकल सकती, ठीक है, देख सकते हो। तो गाइस अब आपको ऐसा लग रहा होगा कि जो तीली है मैंने क्या किया है कि यहाँ पे फिंगर अपनी हटा दी होगी और तीली को अंदर घुसा दिया, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप चाहो तो दो तीलियां लेके आप भी ट्राई कर सकते हो, आपसे ये नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे मैंने यूज करी है एक magic trick, तो वो आपको मैं एंड में बताने वाला हूँ क्या magic trick है। तो फिलहाल मैं यहाँ से इस आ, तीली को बाहर निकाल के आपको दिखाने वाला हूं। तो चलिए गाइस वन टू थ्री। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि तीली अब बाहर आ चुकी है। तो गाइस इस magic को सीखने से पहले आपको करना एक छोटा सा काम, अपने भाई को सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक करके अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर जरूर करें। और हाँ गाइस, कल मैंने अपने नए वाले magic के चैनल पे काफी कमाल की magic video अपलोड करी थी, जिसके अंदर मैंने एक पेपर को आपकी आंखों के सामने जला दिया था बिना माचिस के, बिना लाइटर के और बिना आग के। तो आप लोगों ने उस वीडियो को काफी ज्यादा पसंद किया था। अगर आप में से किसी भाई ने उस वीडियो को मिस कर दिया है तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और उस वीडियो को ऊपर आई बटन में भी ऐड कर दूंगा, तो वहां से आप जाके आप उस magic को देख सकते हैं। लेकिन उससे पहले गाइज आज के इस कमाल के magic को सीख लेते हैं। तो गाइस इस magic को करने के लिए आपको चाहिए सिंपल सी दो तीलियां, और कुछ भी आपको इस magic को करने के लिए नहीं चाहिए, और थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस magic को दिखाने से पहले, ठीक है। तो इसका सीक्रेट मैं आपको बता देता हूं और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, नहीं तो आपको magic समझ में नहीं आएगा। तो चलिए गाइस मैं आपको बताता हूं। तो होता क्या है गाइस कि हम दोनों तीलियां कुछ इस तरीके से ऑडियंस को शो करते हैं, ठीक है। आप जिन्हें भी दिखा रहे हो आराम से इन्हें शो कर सकते हो, उनके हाथ में दे सकते हो तीलियां कि देख लीजिए इन तीलियों में कुछ भी नहीं है, ठीक है। और फिर आप इन्हें अपने हाथ में लेके अपनी फिंगर्स में कुछ इस तरीके से पकड़ना है, देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको ये पकड़ लेनी है और पकड़ने के बाद आपको ऐसे पोजीशन बनानी है, ठीक है। और ऐसे पहले टच करके दिखाना है कि देखो तीली अंदर नहीं जा सकती, ठीक है। फिर आपको magic के बहाने से क्या करना है, वन टू और थ्री जैसे काउंट करते हैं तो यहाँ पे ऊपर से आपको जो थंब है हटा देना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो ये मैंने आपको स्लो मोशन में दिखाया इसलिए आपको थोड़ा सा दिखाई दे गया, ठीक है। तो आपकी तीली अंदर चली जाएगी। अब ये होता क्यों है वो आपको मैं बाद में बताने वाला हूं। पहले इस तीली को मैं यहां से बाहर निकाल के दिखाता हूं। वन टू और ये थ्री, देख सकते हो यहां से थोड़ा सा हटाया और गाइस हमारी तीली निकलने लायक जगह हमें मिल गई। तो अब ये होता क्यों है, ये गिरती क्यों नहीं है तीली? आपने शायद ट्राई किया होगा तो आपके हाथ में से तीली गिर गई होगी, ठीक है। तो होता क्यों गाइस कि मैंने यहाँ पे काफी प्रेशर से इसे पकड़ रखा है, तो ये तीली है ये प्रेशर की वजह से यहाँ पे स्टिक हो जाती है, देख सकते हो ये बिल्कुल यहाँ पे चिपक जाती है। अगर मैं ऐसे खड़ा करके रखूंगा तो तीली गिर जाएगी, ठीक है। अभी भी चिपकी हुई है, देखो गिर गई। तो इसको इस हाथ को खड़ा करने का मतलब इतना सा है कि ये जो तीली है सीधी खड़ी रहे, गिरे नहीं। अगर मैं ऐसे कर दूंगा तो तीली गिर जाती है, ठीक है। तो इसीलिए गाइज मैं क्या करता हूं, इस तीली को कुछ इस तरीके से पकड़ के रखता हूं और दूसरी तीली को ऐसे, ठीक है। और जब करता हूं वन टू थ्री तो तीसरी काउंट पे मैं इसे धीरे से हटाता हूं अंगूठे को और यहाँ पे जो तीली अंदर चली जाती है और धीरे से निकाल लेता हूं इसको ऐसे। तो गाइज स्पीड में करने से आपको पता नहीं चलेगा कि कैसे इस magic को किया जा रहा है, ठीक है। तो अगर आप अपने दोस्तों को दिखाना चाह रहे हैं तो इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस जरूर कर लें इस magic को दिखाने से पहले, नहीं तो आपका ये magic समझ में आ जाएगा किसी को भी।